Hello, myself Shailesh Kumar Maurya और आज हम अपने M.S.Chouhan के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपका क्वेश्चन एक सौ तिरेपन। क्वेश्चन एक सौ तिरेपन में हमसे पूछ रखा है कि how many geometrical isomers are possible for this compound. तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरीके से करेंगे। पहले हमें ये देखना होगा कि कौन कौन सा डबल बॉन्ड इसमें जी आई शो करेगा और कौन सा डबल बॉन्ड इसमें जी आई को शो नहीं करेगा। जैसे क्या ये double bond geometrical isomerism show करेगा? हाँ, ये डबल बॉन्ड आपका ज्योमेट्रिकल isomerism को शो कर जाएगा। क्या ये डबल बॉन्ड जी आई शो करेगा? हाँ, ये डबल बॉन्ड भी जी आई शो करेगा। कैसा डबल बॉन्ड जी आई शो करता है? ऐसा कार्बन, ऐसा डबल बॉन्ड कार्बन जिसपे दो अलग अलग ग्रुप लगे हों ए बी, और ये ए और बी अगर सेम नहीं होते तो ये ज्योमेट्रिकल isomerism को शो करता है, ये हम जानते हैं। तो ये डबल बॉन्ड जी आई शो करेगा और ये डबल बॉन्ड भी जी आई शो करेगा। क्या ये कंपाउंड एक सिमेट्रिकल कंपाउंड या अनसिमेट्रिकल? सिमेट्रिकल या अनसिमेट्रिकल चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों साइड चलते हैं। जैसे यहाँ पे सी एस थ्री, फिर इधर देखा तो इधर भी सी एस थ्री, फिर क्या देखा यहाँ पे सी एच, यहाँ पे सी एच, फिर यहाँ पे सी बी आर, फिर यहाँ पे भी क्या आ गया, सी बी आर आ गया। तो हमको क्या पता चल रहा है कि ये कैसा कंपाउंड तो हमको क्या पता चल रहा है कि ये कैसा कंपाउंड है, ये एक आपका सिमेट्रिकल कंपाउंड है। बस आपको दोनों एंड से मूव करना है, जैसे यहाँ C S three, C S three, फिर सी एच, फिर सी एच, फिर सी बी आर, फिर सी बी आर, तो दोनों तरफ से सब कुछ सेम आ रहा है, यानी सिमेट्रिकल कंपाउंड है। और सिमेट्रिकल कंपाउंड में आपको geometrical isomerism with even stereo centre निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टू की power n minus one plus two की power n by two minus one. तो लगा दीजिए टू की power two minus one plus two की power two by two minus one. यहाँ सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, थ्री। इसीलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका सही हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन एक सौ चौवन में हमसे पूछ रखा है कि ये जो कंपाउंड है इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है। सबसे पहले देखते हैं क्या इसमें कोई कायरल सेंटर प्रेजेंट है क्या। अब जैसे देखो ये कार्बन को अगर आप ध्यान से देखो तो ये कार्बन कैसा है, एक ग्रुप are लगा हुआ है, इसी से एक ग्रुप हाइड्रोजन लगा हुआ है। अब आप इस डायरेक्शन में चलते हो तो आपको ऐसा नाइट्रोजन मिल रहा है जिसका लोन पेयर ये अपसाइड डायरेक्शन में है, ठीक है। लेकिन इधर चलते हो तो क्या इसी ऐसा ही ग्रुप मिल रहा है क्या? नहीं, देखो इसका ओरिएंटेशन अलग है। तो जब आप इधर इस डायरेक्शन में चलते हो तो ऐसा नाइट्रोजन मतलब ऑक्सीजन मिल रहा है आपको जिसका लोन पेयर इस डायरेक्शन में, फिर इधर चलते हो तो ऐसा ऑक्सीजन मिल रहा है जिसका लोन पेयर दूसरे डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। तो ये दोनों तो अलग अलग ग्रुप है, इसी वजह से ये कार्बन क्या हो जाएगा, कायरल हो जाएगा। अच्छा, उसी तरह से आप यहाँ पे भी कायरल बोल सकते हो, यहाँ पे भी कायरल, यानी इस मॉलिक्यूल के अंदर कायरल चीज़ें तो प्रेजेंट है। अच्छा, हम एक्सिस ऑफ सिमेट्री की बात अभी करते हैं। क्या ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है? हाँ, ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव भी है। क्यों? क्योंकि जैसे अगर आप मान लो कि आप बोलते हो मैं यहाँ से एक प्लेन ऑफ सिमेट्री पास करूँगा जिसके अबाउट ये मॉलिक्यूल अगल बगल सिमेट्रिकल है, तो ठीक है, इसके लिए तो ये मैच कर जा रहा है, ये दोनों को तो प्लेन ऑफ सिमेट्री बाइसेक्ट कर दे रही है। लेकिन इधर देखिए, जब आप इसकी मिरर इमेज लेंगे, जब इसकी आप मिरर इमेज बनाएंगे तो इसकी मिरर इमेज क्या बनेगी, एन, ये कुछ इस तरह से और ऐसे ओ एच। लेकिन इधर ये ग्रुप कैसा है, क्या ये और ये सेम है? नहीं। जब आप इसकी मिरर इमेज बनाएंगे तो उसकी मिरर इमेज कुछ इस तरीके से बनेगी, लेकिन इधर ये वाला ग्रुप किस तरह से प्रेजेंट है, इस तरीके से प्रेजेंट है। यानी जो आप सोच रहे थे कि ये प्लेन ऑफ सिमेट्री है, यहाँ पे कोई भी प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, इसीलिए कंपाउंड क्या हो जाएगा, optical active. Centre of symmetry तो है ही नहीं इसके अंदर। अब बात करते हैं एक्सिस ऑफ सिमेट्री की। एक्सिस ऑफ सिमेट्री क्या होता है? एक्सिस ऑफ सिमेट्री ऐसा पॉइंट होता है जिसके अबाउट अगर आप मॉलिक्यूल को उतने डिग्री से रोटेट करो तो वैसा ही सिमेट्रिकल कंपाउंड फिर से बन के आना चाहिए। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, C three axis of symmetry. इसको समझने से पहले एक बार आप जैसे आप वाटर मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल लेके एक बार आप थोड़ा सा समझ लो तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने कह दिया कि ये वाटर मॉलिक्यूल है एच ओ एच, इस तरह का वाटर मॉलिक्यूल, मैंने हाइड्रोजन को कुछ नंबर दे दिया, यहाँ पे एच वन दे दिया, यहाँ पे एच टू दे दिया। तो अगर आप देखो इस मॉलिक्यूल को पकड़ो और वन एट्टी डिग्री एक बार रोटेट कर दो, अगर आप इस मॉलिक्यूल को वन एट्टी डिग्री रोटेट कर दोगे तो ये कैसा कन्वर्ट हो जाएगा, इधर एच टू आ जाएगा, यहाँ पे एच वन आ जाएगा और यहाँ पे बीच में ऑक्सीजन होगा, ये हो जाएगा। क्या ये अभी पहले जैसा हो चुका है? नहीं, पहले जैसा नहीं हुआ है, क्योंकि पहले जो हमारा ओरिजिनल मॉलिक्यूल था उसमें एच टू राइट साइड में था, इधर एच टू लेफ्ट साइड में। तो क्या इस मॉलिक्यूल को एक बार और हम रोटेट कर दें, तो एक बार अगर आप और इस मॉलिक्यूल को रोटेट कर दोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, ओ, और फिर इधर आ जाएगा एच टू, इधर आ जाएगा एच वन। तो यानी आपने देखा कि जब इस पेरेंट मॉलिक्यूल को आप दो बार ऑक्सीजन के ऐसे ये एक्सिस रखते हुए ऑक्सीजन को दो बार इस तरह से रोटेट करते हो तो आपको ये ओरिजिनल मॉलिक्यूल मिल जाता है। तो अगर कहीं ऐसा होता है तो उसको हम कहते हैं यहाँ पे C two axis of symmetry present है, C two axis of symmetry present है। C N axis of symmetry का मतलब क्या होता है, समझ लीजिए C N axis of symmetry, यहाँ पे एन क्या रोटेट करता है, कितने डिग्री हमको रोटेट करना है, जैसे थ्री सिक्सटी बाई एन, यानी यहाँ पे लिखा गया C two axis of symmetry. तो सी टू यहाँ पे जैसे वाटर में क्या प्रेजेंट था, C two axis of symmetry, यानी इसको वन एट्टी डिग्री से अगर आप दो बार रोटेट कर दोगे तो ओरिजिनल मॉलिक्यूल आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या इन्होंने बोला C three axis of symmetry, यानी वन ट्वेंटी डिग्री से अगर आप इसको सी सी थ्री का मतलब क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी बाई थ्री, इसका मतलब क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री से, यानी वन ट्वेंटी डिग्री से किसी पॉइंट के अबाउट अगर मॉलिक्यूल का तीन बार टर्न करोगे तो वही ओरिजिनल मॉलिक्यूल आना चाहिए। तो देखो अगर आप ऐसे सोचो कि ये पॉइंट है, यहाँ पे सेंटर मान लो, तो इस पॉइंट के अबाउट अगर आप यहाँ पे इस एक्सिस को समझो, जैसे ये एक्सिस हो गई, ये एक्सिस हो गई, तो अब इसके बाद मॉलिक्यूल को आप तीन बार टर्न करके देखो वन ट्वेंटी डिग्री, जब एक बार आप टर्न करोगे तो ये चीज़ यहाँ आ जाएगी, फिर एक बार टर्न करोगे तो ये ये वाला नाइट्रोजन पहली बार टर्निंग वन ट्वेंटी डिग्री पे यहाँ आ जाएगा, फिर टर्न करोगे तो यहाँ आ जाएगा, और तीसरी बार टर्न करोगे तो फिर से यहाँ आ जाएगा। तो आप क्या देखते हो कि अगर मैं इस पॉइंट को एक्सिस मान लूँ इस तरीके से, इस एक्सिस के अबाउट इस मॉलिक्यूल को तीन बार वन ट्वेंटी डिग्री से टर्न करूंगा तो ये मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, पहले के जैसे ही शेप में रिटर्न हो जाएगा। यानी इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे एक C three axis of symmetry क्या है, प्रेजेंट है। ठीक है, तो मैंने आपको पहले ये मतलब समझाया कि एक्सिस ऑफ सिमेट्री का मतलब क्या होता है। एक्सिस ऑफ सिमेट्री का मतलब ये होता है कि किसी भी पेरेंट मॉलिक्यूल को आप कितने डिग्री से रोटेट करो, कितने बार, ताकि वो अपने ओरिजिनल फॉर्म में रिटर्न हो जाए। जैसे वाटर का मैंने एग्जांपल लेके दिखाया, कि अगर आप वाटर को एक सौ अस्सी डिग्री से दो बार रोटेट करोगे तो वो पेरेंट फॉर्म में ही अपने जैसा ओरिजिनल था वैसा ही हो जाएगा। उस तरह से यहाँ पे सी थ्री लिखा था, यानी एक सौ बीस डिग्री से तीन बार अगर आप इस मॉलिक्यूल को रोटेट करोगे तो ये अपने ओरिजिनल शेप में रिटर्न हो जाएगा। इसी कहते हैं C three axis of symmetry. तो इस पूरे कंपाउंड में तीनों के तीनों ऑप्शन सही हैं, इसका मतलब कि इसका ऑल ऑफ this correct हो जाएगा। जनरली हमारे जेईई मेंस और नीट के सिलेबस में एक्सिस ऑफ सिमेट्री से रिलेटेड कोई भी सवाल नहीं होते हैं, तो इसमें बस ऑप्शन आ गया था इसलिए मैंने आपको समझा दिया। बाकी इन जनरल हमको एक्सिस ऑफ सिमेट्री से कोई सवाल देखने को नहीं मिलता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन एक सौ पचपन में हमसे पूछ रखा है कि इन दोनों कंपाउंड के बीच में क्या रिलेशनशिप है। तो मैंने आपको कई बार समझाया है कि जब भी आप किसी वेज वाली पोजीशन को एक सौ अस्सी डिग्री अगर एंगल से आप रोटेट कर दो, यानी अगर आप किसी वेज पोजीशन को एक सौ अस्सी डिग्री से रोटेट करते हो तो वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो कन्वर्ट हो जाता है डैश वाली पोजीशन में। वेज वाले को अगर आप एक सौ अस्सी डिग्री से रोटेट करते हो तो वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, डैश पोजीशन में कन्वर्ट हो जाता है। इसको मैं बहुत बार आपका समझा भी चुका हूँ। अब आप देखिए, जैसे मान लीजिए ये मॉलिक्यूल है आपका, ये मॉलिक्यूल आपको दे रखा है मॉलिक्यूल, मैं कहता हूँ बस इस मॉलिक्यूल को आप पकड़िए और इस तरीके से एक सौ अस्सी डिग्री एंगल पर रोटेट कर दीजिए। इस मॉलिक्यूल को पकड़िए और इस तरह से एक सौ अस्सी डिग्री एंगल पर रोटेट कर दीजिए। तो जब आप इसी मॉलिक्यूल को एक सौ अस्सी डिग्री एंगल से इस तरह से रोटेट कर देंगे तो आप क्या देखेंगे कि जो जो वेज वाली पोजीशन थी सब की सब डैश में कन्वर्ट हो गई। यानी बस आपने कुछ अलग थोड़ी किया, मॉलिक्यूल को चेंज थोड़ी किया, जस्ट एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट कर दिया। पहले ऐसा था एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट करेंगे तो सब कुछ डैश पे चली जाएगी। यानी ए और बी कैसे मॉलिक्यूल हैं, ए और बी दोनों के दोनों आइडेंटिकल मॉलिक्यूल आपके पास प्रेजेंट है। अब जैसे किसी को अगर डाउट हो रहा हो कि आ, कैसे अगर एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट करने पे वेट डैश में कन्वर्ट हो जाता है, तो आप ज़रा सा यहाँ पे इस एग्जांपल को समझो। जैसे मान लो ये पॉइंट है, ये पॉइंट अभी आपके तरफ आ रहा है, ठीक है, ये पॉइंट है, यहाँ पे मान लीजिए कोई ग्रुप लगा है, ये अभी आप देख रहे हो ये आपके तरफ आ रहा है। अगर मैं इस कंपाउंड को एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट करता हूँ, देखो आपने क्या किया, इसको पकड़ा और एक सौ अस्सी डिग्री इस तरीके से रोटेट किया। तो अब आप बताओ कि ये जो ग्रुप था जो पहले आपके तरफ आ रहा था वो अब अब क्या होने लगा, आपसे दूर जाने लगा। इसका मतलब क्या है कि अगर किसी वेज वाले पोजीशन को एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट किया जाए तो वो क्या हो जाएगी, आपसे दूर जाने लगेगी। इसका मतलब वेज डैश में ही कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसीलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, आंसर इसका सी आ जाएगा। तो ये थे कुछ क्वेश्चन हमारे M.S.Chouhan के। अगर आपको किसी और क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन चाहिए तो उसको आप कमेंट में मेंशन करें, उसका वीडियो सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। So that's all for today, thank you for watching.